वन दे गजब ही हो गया अद्बुत चमतकार अकल्प नहीं हैं ऐसे लगता है जैसे कल का ही दिन था दस साड़े दस साल पहले 26 नवंबर 2012 को हमारी पार्टी बनी तब तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि एक M.L. भी बन पाएगा ये भी उमीद नहीं थी कि एक M.L. बनेगा और आज दस साड़े दस साल के अंदर आम आत्मी पार्टी देश की राष्ट्रे पार्टी बन गही है तेरां सो से ज़्यादा पार्टी आए देश में पूरे देश में तेरां सो से ज़्यादा पार्टी आए और उनमें केवल छे पार्टी आ राष्ट्रे पार्टी आए और उन 6 में से केवल 3 पार्टी आएं जिनकी एक या एक से ज़्यादा राज्यों के इंदर सरकारे हैं उन 3 में आम आग्मी पार्टी आथे बीजेपी, कॉंग्रिस, आम आग्मी पार्टी तो सबसे पहले मैं सभी कारिकरताओं को तहे दिल से बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ सभी सपोर्टर्स को, हमारे शुक्चिंतकों को, हमारे वोटर्स को और सबसे ज़ादा हमारे क्रिटीक्स को, जो हमें बताते रहते हैं समय समय पी कि हम क्या गल्तियों कर रहे हैं उन सभी लोगों को मैं तहे दिल से बहुत-बहुत बढ़ाई देता हूँ, शुक्रियादा करता हूँ भगवान ने वहां से, उस वक्त तो अपने पास कुछ भी नहीं होता था, ना पैसे थे, ना आदमी थे, पैसे आज में नहीं है, आदमी बहुत हैं, लोग बहुत हैं लेकिन उपरवाला साथ है, आज सवेरे में यही सोच रहा था, कि कहां से कहां आ गए, तो इसका मतलब उपरवाला कुछ कराना चाहरा है हमसे, है की नहीं है, हम तो निमित मत रहें, हमारी तो अवकात ही कुछ नहीं थी, भगवान ने वहां जीरों से यहां पहुचा दिया इसका मतलब उपरवाले के दिमाग में कुछ तो चल रहा है, उपरवाला कुछ तो हमसे देश के लिए कुछ तो कराना चाहरा है, आज इस खुशी के मौके पे, मनीश जी की और जैन साब की बड़ी याद आ रही है, वो भी अगर होते, तो हमारी खुशी में और चार चाहंद लग जाते हैं, वो संघर्ष कर रहे हैं, देश के लिए, हम सब के लिए, इस वक्त देश की सारी राष्ट्र विरोधी ताकतें, जो इस देश का भला नहीं चाहती, जो इस देश की तरक्की नहीं चाहती, वो सारी ताकतें मिलके, आम आद्मी पार्टी का विरोध कर रही हैं, मनी सिसोद्या क्या क्या कसूर है, कल में एक उद्गाटन करने गया था, इस्ट विनोदनगर में एक स्कूल में, सरकारी स्कूल है सरकारी स्कूल है और उसमें फ्रेंच पढ़ाई जाती है जर्मन पढ़ाई जाती है स्पैनिश पढ़ाई जाती है जैपनीज पढ़ाई जाती है मेरी पढ़ाई हिसार के सबसे बड़े प्राइवेट स्कूल में होई थी हमारे स्कूल में भी ये सारी चीज़े नहीं पढ़ाई जाती थी बड़े बड़े प्राइवेट स्कूलों में नहीं पढ़ाई जाती आज दिल्ली के सरकारी स्कूलों के अंदर वो शिक्षा दी जाती है तो मनीश सिसोधिया का कसूर था कि उसने गरीबों के बच्चों को सपने देखने सिखाए कि सपने देखो बड़े-बड़े सपने देखो उनको पूरा करने का जजबा रखो ये कसूर था मनीज सिसोदिया का, 75 साल से गरीब का बेटा गरीब रह जाता था, क्योंकि अच्छी शिक्षा नहीं मिलती थी, उनको उसने सपने दिये, उनके सपनों को उसने पर दिये, और ये सारी राष्ट्र विदोर विरोधी ताकतों ने मिलके मनीज सिसोदिया को जेल के अंदर डाल लिया, जैन साब का क्या कसूर था, उनका कसूर था कि अगर इस देश के अंदर कोई भी पैदा हो, उसको अच्छा इलाज मिलना चाहिए, ये गरीब हो चाहिए अमीर हो, गरीब आदमियों तो इसका मतलब यह नहीं कि वो रुलेगा, वो कॉरिडोर में पढ़ बीश के लिए, सारी राष्ठ विरोधी ताकतों ने मिल के उसको बिचारे को जेल के अंदर डाल दिया, लेकिन विचारा नहीं है, वो भगत सिंग का चेला है, तो ये सारी राष्ट विरोधी ताकतیں आम अदमी पार्टी को रोकना चाहती है, लेकिन उपरवला हमारे साथ ह किसी की हिम्मत नहीं है, मैं हमेशा कहता हूँ, no one can stop the idea, उस टाइम इस काम, इस पूरी यत्रह में बहुत सारे ऐसे लोग है, जिन्होंने बहुत कुर्बानियां दी, बहुत संघर्ष किये, हमारे बहुत साथी हैं, जिन्होंने खुब डंडे खाए, आपने भी खाए, ये कुई ने बेड़ पे थे, फ्रेक्चर हो गया था, बहुत डंडे खाए, जेल गए, बहुत लोग जेल गए, हमारी संतोश कोली शहीद हो गई, हमारे साथ मीरा सान्याल जी होती थी, बिपिन करके एक लड़का था पंजाब में, चुनाव में प्रचार के दौरान उसका हार्ट अटेक हो गया, और भी ऐसे कई लोग हैं, जिनको हमने इस यात्रा के दौरान खोया है, आज इस मौके पे हम उन सब को याद करते हैं, और भगवान से प्रार्थना करते हैं, कि उन सब को शांती दे, उनकी आत्मा को शांती दे, अपने श्री चर्नों में उनको स्थान दे, बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जिन्होंने बहुत संघर्ष किया, अपने परिवार नौकरी करते थे, अच्छे अच्छी नौकरियें छोड़के आ गए, क्योंकि उनको उन्होंने सबने सपना देखा था कि एक दिन ऐसा आएगा जब देश के अंदर अच्छी शिक्षा मिलेगे, वो सब पड़े खुश हैं, कि दिनली के अंदर अप पंजाब के अंदर जिस तरह से मॉडल गवर्नेंस का बनाया जा रहा है, उनके सपने पूरे हो रहा है, बहुत लोगों ने संघर्ष किया है, और आज टाइम है, अपनी आइडियोलोजी को याद करने का, अपनी विचारधारा को याद करने का, आम कटर इमानदारी, मर जाएंगे, देश के साथ घदारी नहीं करेंगे, बहिमानी नहीं करेंगे, एक टाइम की रोटी कम खालेंगे, लेकिन बहिमानी नहीं करेंगे, बहिमानी का पैसा घर में नहीं आएगा, कटर इमानदारी, दूसरा स्तंबे, कटर देश भक्ती, देश क इंसान के लिए जरूरत पड़ेगी तो जान हाजिर आप फांसी पर चड़ जाएंगे। और तीसरा स्तंबे इंसानियत, इंसान को इंसान समझना है, इन लोगों की तरह गुंडागर्दी नहीं करनी है, गुंडागर्दी हमारी विचार धारा नहीं है, उनकी हो सकती है, इंसानियत, इंसान के लिए कुछ भी करने की जुरूर्थ पड़े, इंसान को इंसान से तो इंसानियत तीसरी हमारी आइडियोलोजी है, पहली बार देश के अंदर पहले कहते थे, चुनाव लड़ने के लिए इतनों पैसों चाहिए, बेइमानी तो करनी पड़ती है, हमने दिखा दिया कि इमांदारी से चुनाव लड़े भी जा सकते हैं, और जीते भी जा सकते है हमने लिखा दिया कि इमांदारी से सरकार चलाई भी जा सकती है, और सफल सरकार चलाई जा सकती है, हमने साबित कर दिया कि सफल सरकार तो इमांदारी से ही चलाई जा सकती है, बेइमानी से सफल सरकार नहीं चलाई जा सकती है तो जैसा मैं कहा रहा था, भगवान हमसे कुछ कराना चाह रहा है, हम सब का सपना है कि भारत दुनिया का नंबर वन देश बने, अधिया नंबर वन और हमारा देश बन सकता है नंबर वन, हमारे देश के अंदर ख्षमता है, लोगों में ख्षमता है, और शायद भगवान ये चाहता है कि भगवाद की भारत को दुनिया का नंबर वन देश तो यह आम आदमी पार्टी वाली बनाएंगे, ये काम हमारे राजनीती के अंदर, राजनीती को एक नई दिशा दी है, अभी तक जब भी ये लोग चुनाव में आते थे, केवल और केवल गुंडा गर्दी, गाली गलोच, उसने उसको गाली दे दी, उसने इसको गाली दे दी, उसने उसको कुछ कह दिया, उसने इसको कुछ कह दिया, टीवी वाले आते थे जी उन्होंने आपके बारे में ये बोला आपको क्या क्याना है अरे बोलने दे क्या है आपको क्या लेना देना किसी ने क्या काया मारे बारे बस यही चलती थी राजनी थी इसने ये बोला जी आपके बारे में आपको क्या क्याना है उसने ये बोला जी धर्म के नाम पे पहली बार इन सब को सबसे बड़े नेता को एक फरजी क्लास में ले जाके बिठा दिया हम लों बाना है वो पता नहीं असली स्कूल में गए की नहीं गए लेकिन इस जिन्दगी में उनको एक दिन असली स्कूल में भी भेजेंगे पहली बार देश की राजरीती में स्कूलों की बात होने लगी है जहां हम जाते हैं चुनाब लड़ने वहीं पे सारी पार्ट आ शकूलों की बात करती है अस्पतालों की बात करती है मोहला क्लिनिक की बात करती है सुनके अच्छा लगता है यही तो नीचे यह राजनीती असली राजनीती तो यही है कि स्कूल की बात हो राजनी पानी की बात हो बिजली की बात हो अब सारी पार्टियां कहती है बिजली फूरी देती नहीं है कहती तो है कहलवा तो दिया सबसे अमित्शा जी नहीं भी एक मेरे को याद है कहीं बोला था वेस्ट बंगॉल में जाके बोला था हमारी पार्टी की सरकार बनी तो इतने यूनिट बिजिनी फ्रीद केलवास सब से दिया करवा भी देंगे सब लोगों से दीने भी एक बारी और सब लोगों को याद दिला दूं कई बार बोल चुका हूँ हम लोग आम आदमी पार्टी में मरने मिटने के लिए देश के लिए आए हैं अगर किसी के मन के कोने में कभी आये पद की इच्छा पैसे की इच्छा प्रतिष्ठा की इच्छा तो या तो फीलिंग निकाल देना और या हम आदमी पार्टी छोड़ देना गलत पार्टी में आ रहा हूँ और उसमें अब एक चीज और एड़ कर रहा हूँ यह अब जेल में डाल रहे हैं मैंने कहा न सारी राष्ट्र विरोधी ताकते ही कठी हो गई आम आदमी पार्टी के खिलाफ वो नीचाती की देश की तरक्की हो वो नीचाती देश में स्कूल खुलें वो नीचाती देश मे सबका नंबर आएगा सबका नंबर आएगा एक एक करके कम से कम आठ से दस महीने जेल में जाने के लिए तैयार रहना पड़ेगा उससे ज़्यादा नहीं रखेंगे क्योंकि कुछ करा ही नहीं फिर उसके बाद तो बेल मेल मिली जाती है अगर किसी के मन में डर है तो आम आदमी पार्टे छोड़ देह जैसा मैंने का आज दो किसम की राजनीती देश के इंदर चल रही है एक पॉजिटिव राजनीती आपने देखा होगा दिल्ली के अंदर हम चुनाव लड़े हमने कभी किसी को गाली नहीं दी हमने कभी किसी को गाली नहीं दी हम हमेशा मैंने पिछले चुनाव में दिल्ली के चुनाव में चुनाव के पहले बोल दिया था कि बहुत मैंने पांच साल में काम किये अगर आपको मेरे काम अच्छे लगे तो मेरे को वोट देना नहीं तो मेरे को वोट मत देना काम के नाम पे वोट मांगे हमने, पंजाब में गए, हमने अपनी गारंटियों के नाम पे वोट मांगे, गोवा में गए, गुजरात में गए, अपनी गारंटियों के नाम पे काम पे वोट मांगे, ये पॉजिटिव राजनिती है, और ये लोग जो गुंडागर्दी करते है मार काट करते हैं लड़ाई जगड़े करते हैं गाली को लोज करते हैं ये नेगिटिव राजनीती इस देश को पहली बार हम लोगों ने पॉजिटिव राजनीती दिये आज मंच से इस देश की जंता को अवान करना चाहता हूं कि भारत को नंबर वन देश बनाने के लिए आम आदमी पार्टी के साथ जुड़ी हैं और आम आदमी पार्टी से जुड़ने के लिए एक नंबर दे रहा हूं उस नंबर पर जो जो लोग देश भर में आप तो जुड़े हुए आपको करने की जुरूट नहीं है इस पर मिस्ट कॉल मारें जो जो देख रहे हैं 987-10101-987-10101-987-10101 इस नंबर पर मिस्ट कॉल मारें आम आदमी पार्टी से जुड़ने के लिए और अंत मैं भगवान से प्रार्थना करता हूं कि अगर इस देश की सेवा के लिए ये जान चली जाए तो अपने को बहुत सो भागेशाली समझूंगा इस शरीर का कत्रा कत्रा मेरे शरीर के खून का कत्रा कत्रा इस देश के लिए अगर शहीद हो जाए तो अपने आपको बहुत सो भागेशाली समझूंगा देश के उन सब करोडों लोगों को सलाम जिन लोगों ने इतने कम समय में आम आदमी पार्टी पर इतना विश्वास किया इतनी बड़ी हमको जिम्मेदारी दी राश्ट पार्टी बनने की जिम्मेदारी कोई छोटी जिम्मेदारी नहीं है बहुत बड़ी जिम्मेदारी है उपर वाले से प्रार्थना करता हूं कि ये जिम्मेदारी पूरी मांदारी और निष्ठा के साथ हम लोग पूरी कर पाएं ऐसा हमें ताकत दें हमें सत्बुद्धी दें बहुत बहुत शुक्रिया भारत मता की